अगर आपको भी फ्री फार गेम के अंदर इस तरीके से प्रोब्लम आ रही है यहाँ पर रिज्यूम डाउनलूड वाइफाई सेटिंग यहाँ पर ओटोमेटिक यह डाउनलूड होई लगता है ठीक है यह आप देख सकते हैं और यह डाउनलूड क्यों हो रहा है ठीक है यह केसे सोल्व करेंगे तो मैं आपको इस वीडियों मताऊँगा देख सबसे पहले आपको फ्री फार निकल ना है और फ्री फार को सबसे पहले बैक ग्रांड शे अटा दिचिति कहीं वेक ग्रांड शे अटा दिया हूं आप फ्रीफार मैक्स के अंदर यह प्रप्रब्लम क्य के लिए आपको अपने my file manager में जाना है और यहां device पर जाना है और यहां पर आपको देखना है android android के अंदर यहां पर होता है obb के अंदर जाना है यह जो लिखा हुआ है com.dts.freefiremax या फिर freefire इस तरीके से उसके अंदर आप जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारी obb file है यहां पर उसका size 8.3 mb है जो मैंने अभी download किया था वही so हो रहा है तो इस तरीके सी obb file है यहां so नहीं हो होगी इस लिए problem आ रही होगी तो आपको क्या करना है अपने friends से कंहा है कि हमें obb file और交़ और share कर देख दो इसके ब Rad अपको ओब Clock share key होगी वो आपको नहीं मिल रही है तो आपको डाउनलोड में देखनी होगी, डाउनलोड में भी आपको नहीं मिल रही है तो आपको चेक कर लिजिए कि folder कर के, यहाँ पे MIUI में मिल जाएगी ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे share me silly होगी तो आपको वो copy करके क्या करनी होगी उसमें जाके move कर देनी होगी ठीक है जैसे कि मैं आपको दिखा दा हूं android में जाके obv में जाके com.dts.freefiremax में जाके यहां पर आपको उसे paste कर देना हो ठीक है और कभी कभी क्या होता है वो भी फाल होती तो है लेकिन यहां पर नेम गलत हो जाता है तो यहां पर आप चेक कर देजी com.dts.freefire लिखना हो ठीक है इसी तरीके से जिसे freefiremax की है तो इसी तरीके से आप लिखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है इसी तरीके से solve हो जाएगी ठीक है यह कोगा जो एप होता है वो तो आ जाता है लेकिन उसकी obv फाल नहीं आती जब तक obv फाल नहीं आगी तब तक आपका जो freefire है वो work नहीं करेगा ठीक है तो